नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आज हमारे साथ चर्चा में मौजूद हैं जिला सांख्यिकी पदाधिकारी शंभू राय सर। इनकी नई रचना आने वाली है, इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
धन्यवाद आपको।
सर, चूंकि आप भागलपुर में बहुत समय से पदस्थापित हैं, आप एक पदाधिकारी के साथ साथ एक कवि भी हैं। मैं चाहता हूं आप काव्य रूप में भागलपुर का वर्णन करें और बताएं कि भागलपुर कैसा है।
देखिए, भागलपुर में मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा है और भागलपुर को थोड़े में समेटना बहुत मुश्किल काम है। फिर भी मैं कुछ पंक्तियां भागलपुर के बारे में जो हमारी अनुभूति है, जो मैंने ये महसूस किया है, उसको मैं आपको और आपके दर्शकों को सुना रहा हूँ। को नहीं जानत वीर कर्ण को इसी अंग के राजा थे, धान कतरनी अमजर दालू धामों में सुल्तान धाम। को नहीं जानत वीर कर्ण को इसी अंग के राजा थे, धान कतरनी अमजर दालू धामों में सुल्तान धाम। को नहीं जानत है जग में विक्रमशिला प्रसिद्ध है नाम। आगे यदि मैं भागलपुर के बारे में बताऊं तो नाथों में अजगैबी नाथ तिलका का भी रहा है साथ, को नहीं जानत बिहुला बिसहरी गवई हो या भले हो सहरी।
सर, चूंकि आप गांव से भी आते हैं, ग्रामीण परिवेश रहा है आपका, मैं चाहता हूं कि बदलता भारत का गांव, आज से एक दशक पहले का गांव और अब के गांव में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है, आप काव्य रूप में हमारे दर्शकों को ये बताएं।
देखिए, गांव बदले हैं, गांव में विकास हुआ है और लेकिन गांवों के बारे में जो आपने पूछा, मैंने गांव को बहुत पहले का गांव और आज के गांव में जो अंतर पाया है उस पर मैंने कुछ लिखा है। गांव नहीं अब उतने अच्छे जो बचपन में लगते थे, गौरैया की चहक से जगते काका के घर भगते थे। बड़ी मुश्किल हो गया है आजकल गांव का माहौल। एक पग भी है चलना मुश्किल मुस्कानों में छुपा है किल, एक पल भी है चलना मुश्किल मुस्कानों में छुपा है किल। देख दशा देख अब गांवों का लगता नहीं मेरा है दिल। गांव की स्थिति बड़ी एक तरह से खराब सी होती जा रही है। मना स्थिति लोगों की, विकास भले हो रहा हो, सड़कें बन रही हैं, लेकिन हृदय भी पहले जैसा अब नहीं रहा।
बदलते भारत के साथ साथ यहाँ की गांव भी बदल रही है। मैं चाहूँगा सर, जो भारत पूरे विश्व स्तर पर अपनी परचम लहरा रहा है, उसकी विशेषताओं को आप कविता के माध्यम से सुनाएं।
देखिए, हमारा भारत जो है एक पूरी दुनिया में अपना एक अलग छाप रखता है। अनेकता में एकता यहाँ की जो विशेषता है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। दाढ़ी पगड़ी टीका टोपी, दाढ़ी पगड़ी टीका टोपी, अलग अलग वेशभूषा है, सभी जगह सद्भाव प्रेम है, नैनीताल या पूसा है।
तो ये अपने देश की स्थिति है और ये हम काफ़ी ऊंचाइयों पर जा रहे हैं और हम विश्वगुरु बनने की तरफ बढ़ रहे हैं।
सर, फिलहाल अपने देश में अभी काफ़ी उथल-पुथल है, राजनीतिक तौर पर भी, और जैसे कि आंदोलन लगातार हर चीज़ को लेकर चलता है, फिलहाल अभी किसान आंदोलन चल रही है, तो फिलहाल देश की राजनीति और इस उथल-पुथल पर आप कुछ प्रकाश डालें।
अब देखिए, मैं बहुत उस पर क्या कहूँ, हम एक पदाधिकारी हैं, फिर भी मेरे कविमन ने जो देखा और महसूस किया है कि अक्सर गांधी, विवेका, बुद्ध की, अंबेडकर की साहब की मूर्तियों के सामने आंदोलन होते हैं, तो चौराहे खड़ी मूर्तियां है पूछती सवाल, देश में क्यों हो रहा नित नया बवाल। गांधी बुद्ध विवेका मौन होकर कह रहे, प्यारे देशवासियों विवाद में क्यों बह रहे। तो ये ये मूर्तियां ये नहीं चाहती कि इस तरह का विवाद हो। फिर भी अब राजनीति का आपने सवाल किया है तो राजनीति तो हावी है। नजर बनी है कुर्सी पर स्वार्थ में अंधे भी हैं, नजर बनी है कुर्सी पर स्वार्थ में अंधे भी हैं, कर्तव्यों की अवधारणा फिर कैसे समझ वे पाएंगे। राजनीति में नीति नहीं नीयत में खोट झलकती है, भारत माता की नजरों में उसकी कीर्ति खटकती है। और आगे राजनीति पर मेरी और एक कटाक्ष है कि अपने रावण को राम है कहते, अपने रावण को राम है कहते, औरों के औरों के राम को कहे रावण, बैसाख जेठ को भी कह देते यही माह पावन सावन, बैसाख जेठ को कह भी देते यही माह पावन सावन। यह तो स्थिति है।
सर, फिलहाल जैसा कि आप पदाधिकारी हैं, इसके साथ साथ आप एक कवि भी हैं, लिखना पढ़ना आपको पसंद आता होगा, जाहिर सी बात है। आप टीवी भी देखते होंगे, अभी जो मीडिया और पत्रकारिता भारत में चल रही है, बड़े मीडिया संस्थान हैं, बड़े न्यूज़ चैनल हैं, आप ज़रूर देखते होंगे, तो आप इस पर भी अपनी दो चार पंक्ति हमें सुनाएं और हमारे दर्शकों तक कुछ पहुंचाएं।
देखिए, मीडिया का बहुत उसकी बड़ी बहुत बड़ी भूमिका है समाज का मार्गदर्शन करने में, और कर भी रहे हैं लोग। और आपने मीडिया और चैनलों की बात जब पूछी तो हम भी देखते हैं सबको। अर्णव भाते रजत जी भाते, अर्णव भाते रजत जी भाते, भाते रबीस कटाक्ष चलाते। मैं आपके टीवी को भी देखता हूं, टीवी सिल्क भी आगे बढ़कर रोते की आंसू पूछ रही, बदलेगा यह विचलित जमाना मीडिया की यह राह रही। देखिए, मैं आज तक भी बहुत देखता हूं और उनके भी उससे मैं प्रभावित रहता हूं। आज तक की तीनों देवियां श्वेता चित्रा अंजना ओम, आज तक की तीनों देवियां श्वेता चित्रा अंजना ओम, प्रस्तुति में निज वाणी से सबको परस्ती रस है सोम।
सर, आप मुझे ऐसा लगता है आपकी कविताओं से, आपके रचनाओं से कि आप प्रकृति पर यकीन रखते हैं, ईश्वर को आप मानते हैं। तो फिलहाल हमारे देश में जो बदलाव चल रहा है, जो विकास हो रहा है, आप हमारे देश के लिए अपने ईश्वर से क्या प्रार्थना करते हैं या क्या कुछ मांगते हैं?
देखिए, ईश्वर को मैं मानता हूँ और ईश्वर ही नियंता है पूरे प्रकृति का। विवेका जी ने जब मान लिया दुर्गा जी को, तो हमें मानने में उस पर प्रयोग नहीं करना चाहिए। हाँ, हमें उन रास्तों पर महाजनो जेन गतः सपंथा, उन रास्तों पर चलना चाहिए बिना समय बर्बाद किए। तो मैं ईश्वर से क्या माँगता हूं? हे प्रभु तू भेज फिर, हे प्रभु तू भेज फिर उस देव गांधी बुद्ध को, जो मिटा दे देश के हर द्वंद्व को हर युद्ध को, जो मिटा दे देश के हर द्वंद्व को हर युद्ध को।
सर, हर बार आपसे मिलके एक नई ऊर्जा मिलती है, एक नया कुछ सीखने को मिलता है। नया साल आने वाला है, तो इसी उपलक्ष्य में मैं चाहूँगा आप अपनी नई रचना हमारे दर्शकों तक पहुंचाएं, हमारे दर्शकों को सुनाएं।
नौ वर्ष तुम्हारा करु बंदन, नौ वर्ष तुम्हारा अभिनंदन। नए साल में मैंने कल परसों इसको लिखा है नए साल के लिए कि नौ वर्ष तुम्हारा करु बंदन, नौ वर्ष तुम्हारा अभिनंदन, खुशियों का दामन देते खोल, खुशियों का दामन देते खोल, जन जन से यह देते बोल, हो प्रेम शांति सौहार्द चतुर्दिके, स्वागत करूँ मैं तेरा हार्दिके। हो प्रेम शांति सौहार्द चतुर्दिके, स्वागत करूँ मैं तेरा हार्दिके। करूँ याचना सूर्य देव से, नई सुबह की नई किरण से, तेज ओज संचारित करते। करूँ याचना सूर्य देव से, नई सूरज की नई किरण से, नई सुबह की नई किरण से तेज ओज संचारित करते। पवन देव से करूँ विनती, पवन देव से करूँ विनती, उत्साह उमंग के उपवन से, सौहार्द एकता और प्रेम की मलया नील भी बह जाती, जन जन को पुलकित कर जाती, सुरभित राष्ट्रीयता कर जाती, जन जन को पुलकित कर जाती, सुरभित राष्ट्रीयता कर जाती। है नया साल संकल्प नया हो, हो मैत्री भावना कहीं दुराओ, अपने पर आए भेद न हो, नीति नियत में छेद न हो। अन्याय अधर्म असहिष्णुता पर सबके भीतर क्षोभ भी हो, नश्वर दुनिया के पथिकों को नश्वर चीजों का लोभ न हो। जीवन की क्षण भंगुरता पर दृष्टि हमेशा बनी रहे, है अल्पकाल में अद्भुत करना अंतर मन में ठनी रहे, है अल्पकाल में अद्भुत करना अंतर मन में ठनी रहे। अपना है यह देश निराला, विभिन्न धर्म भाषाओं वाला, टीका टोपी पगड़ी दाढ़ी, बड़े काम की कबीरा वाणी। आज भी कबीर से बड़ा कोई संत नहीं हुआ।
शंभू का है सबको प्रणाम, बन जाता तब सारा काम। ले लेते संकल्प आज हम, दीप समन्वय और प्रेम का मिलके सभी जलाएंगे। मातृभूमि को उत्कर्षों पर फिर से हम पहुंचाएंगे। विश्व गुरु की पदवी से हम पुनः नवाजे जाएंगे। विश्व गुरु की पदवी से हम पुनः नवाजे जाएंगे। जय हिंद, जय भारत।
सर, नई रचना थी आपकी, बहुत खूबसूरत थी, बहुत अच्छा था। आप हमेशा प्रकृति पर, देश पर, हरियाली पर, पेड़ पौधे पर अपना प्रकाश डालते हैं, लिखते हैं। आपकी कविता हमारे देश के, हमारे उम्र के हम सभी लोगों को कुछ न कुछ नया सिखाती है, एक संदेश देती है। मैं चाहूँगा आप अपनी लेखनी को इसी प्रकार जारी रखें। समाज में आते बहुत लोग हैं, समाज को देकर कोई नहीं जाता। आप समाज को देने का काम कर रहे हैं, इसे जारी रखें और जहाँ तक हो सके प्रकृति, हमारे देश और हमारे महान पुरुषों पर अपनी लेखनी लिखते रहें। धन्यवाद सर। हमारे साथ थे जिला सांख्यिकी पदाधिकारी भागलपुर शंभू राय सर। आप देख रहे हैं SILK TV. यदि यह शो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यदि इसे आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।